नमस्कार, आप देख रहे हैं news4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। Bihar के शिक्षा विभाग ने बड़ी अपडेट जारी की है और ये अपडेट छठे चरण के शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए है, जहां पर शिक्षा विभाग की तरफ से अधिसूचना जारी हो गई है। अधिसूचना इस बात की कि छठे चरण के शिक्षक अभ्यर्थियों को किस दिन नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा। दरअसल छठे चरण के अंतर्गत हाई स्कूलों में बत्तीस हजार सात सौ चौदह शिक्षकों की बहाली के लिए संशोधित शेड्यूल के अनुसार अब 30 जुलाई को विभिन्न नियोजन इकाइयों के लिए चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। शिक्षा विभाग ने गुरुवार को इससे जुड़ी अधिसूचना जारी कर दी है। शिक्षा विभाग ने इससे जुड़ी अधिसूचना जारी कर दी है। शिक्षा विभाग के अनुसार विभिन्न जिलों में छठे चरण के तहत उच्च और उच्चतर माध्यमिक स्कूलों में शिक्षक चयन मामले पर मार्गदर्शन मांगा गया था। विभाग ने कहा है कि हाईकोर्ट के आदेश के अनुसार 26 सितंबर 2019 के पहले बीएड पास कर चुके उन्हें निवेदन प्रक्रिया में शामिल किया जाना है। 22 जुलाई को नियोजन इकाई द्वारा अंतिम मेधा सूची विद्यालयवार एवं विषयवार रिक्त जिला के एनआईसी वेबसाइट पर प्रकाशित की जाएगी। 25 जुलाई को नगर निगम नियोजन इकाई द्वारा अनुमोदित अंतिम मेधा सूची से काउंसलिंग और चयन किया जाएगा। 26 जुलाई को जिला स्तर पर नगर नियोजन इकाई द्वारा अनुमोदित अंतिम मेधा सूची पर काउंसलिंग और चयन किया जाएगा। 27 जुलाई को प्रक्रिया पूरी की जाएगी। आने वाले 30 जुलाई को चयनित अभ्यर्थियों को नियोजन पत्र जारी किया जाएगा। आपको बताएं कि शिक्षा विभाग के उप सचिव अरशद फिरोज ने जारी अधिसूचना में कहा है कि न्यायालय के आदेश पर जो आवेदन आए हैं उन्हें नियोजन इकाई हर हाल में औपबंधिक मेधा सूची में शामिल करे। एक ही अभ्यर्थी का कई नियोजन इकाई में चयन होने की स्थिति में और उसमें से किसी एक में नियुक्ति लेने पर बाकी में पद खाली रह जाने को लेकर भी विभाग ने निर्देश जारी किया है। कहा है कि मेधा सूची के अनुसार अभ्यर्थियों को मूल प्रमाण पत्र सत्यापन के लिए बुलाया जाएगा। अभ्यर्थियों की अनुपस्थिति की स्थिति में उनका नाम अनुमोदित मेधा सूची से हटा दिया जाएगा और विषयवार एवं कोटिवार मेधा सूची तैयार होगी। इसे पैनल निर्माण समिति द्वारा अनुमोदित किया जाएगा। आने वाले 22, 25 और 26 जुलाई को काउंसलिंग की प्रक्रिया होगी। सारे प्रोसेस के बाद आने वाले 30 जुलाई को छठे चरण के शिक्षक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा। साथ ही साथ उन्हें दहेज लेने, दहेज देने और दहेज का सपोर्ट नहीं करने को लेकर शपथ भी ग्रहण करवाया जाएगा। आपको बताएं कि इस बार विभाग ने कई मायनों में दिशा निर्देश जारी किया है। इस बार की जो प्रक्रिया है वो काफी सख्ती से अप्लाई कराई जाएगी। साथ ही साथ जो अभ्यर्थी काउंसलिंग वाले दिन एब्सेंट पाए जाएंगे उन्हें सीधे सीधी मेधा सूची से हटा दिया जाएगा। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। अन्य अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे news4Nation में। नमस्कार।